दोस्तो प्रभास की मूवी कल की 28988 का फैंस को बे सबरी से इंतजार है फिलम को रिलीज होने में बस अब एक ही दिन बचा है और इसकी एडवांस बुकिंग भी जोरो सोरो से चल रही है एडवांस बुकिंग को देखकर लग रहा है कि प्रभास की ये मूवी बड़े बड़ रिकोर्ड तोडने वाली है कल की 28988 27 जून को पैन इंडिया रिलीज होने वाली है इस फिलम की खास बात यह है कि ये पहले इंडियर फिलम है जो 210 आई मैक्स स्क्रीन पर रिलीज होने वाली है फिलम का 2D 3D वरजन हिंदी तमिल और तेलगू में रिलीज होगा कल की 28980 की एडवांस बुकिंग विदेसों में बहुत पहले शुरू हो गई थी विदेसों में भी फिलम की एडवांस बुकिंग रिकोर्ड तोड देखने को मिली थी इंडिया में भी शुरू हो चुकी है और उमीद की जा रही है कि पहले दिन ये मूवी 200 करोड का आंकडा पार कर सक अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया में ये मूवी 120 करोड से 140 करोड का कलेक्शन कर सकती है जिसमें अकेले आंदर परदेश और तेलंगाना से ये मूवी 90-100 करोड का कारोबार करेगी नौर्थ इंडिया में ये मूवी 20 करोड रुपे कमाएगी वहीं ये मूवी करनाटक, तमिल और केरल से पहले दिन 15 करोड से ज़्यादा का कलेक्शन कर सकती है, ये पैन इंडिया स्टार्स के लिए एक बड़ा रिकोर्ड है, नोर्थ अमेरिका के डिस्ट्रिब्यूटर ने सोसल मेडिया पर पोस्ट करके बताया कि फिलम के 1,25,000 टिक्टे ब ये नमबर और भी बढ़ने वाले हैं क्योंकि अभी मूवी को रिलीज होने में एक दिन बाकी है, कल की 2898 AD की स्टार कास्ट की बात करें तो फिलम में प्रभास के साथ अमिता बच्चन, दीपिका, पादुकोंड, दीसा पाटनी और कमल हासन भी लीड रोल में नजर आने व मिलते हैं किसी नई अपडेट के साथ